इस पिपरई के इतिहासिक मंडी प्रांगन में उपस्तित मेरी समस जनता जनारदन नहीं मेरे तो परिवार के सदस्चे गण जो यहां मौझूद है आज पिपरई के लिए आज पिपरई के लिए एक इतिहासिक मौका है मेरे भाई और बेनो एक ऐसा मौका है जो इस शेत्र के इस्तियास में स्वर्ण अक्षरों में रखा जाएगा जब देश के ग्रह मंत्री मेरे मार्गदर्शक जिनका बर्धस्त और आशिरवाद सदेव मेरे उपर रहा है हमारे लोग पुरुष सदार पटेल गुजरात की भूमी गुजरात के मेरे हमारे सपूत आधर्ने अमिच शाजी का मेरे पिप्रई के माटी में दिल के आधार पर स्वागत है मेरे भाई और भेनों ऐसी तालिया बजाओ ऐसी तालिया बजाओ कि हमिछ शाजी को एम्दाबाद की याद आ जाए ऐसी तालिया बजाओ पर प्रही की बंडी में और तालिया बजनी चाहिए बचती रहनी चाहिए वह उपर दिवाल पर तालिया बजाओ आज एक इतियासिक मौल है एक इतियासिक मौल है क्योंकि इस देश में सरदार पटेल जी के बाद अगर कोई इस देश का लोपुरुष घ्रा मंत्री के रूप में 75 साल बाद अगर कोई आया है तो हमारे अपने अमेच शाजी आये है मेरे भाई और बहनों देश के आजादी के 75 साल बाद जो देश इंतजार कर रहा था ऐसे तियासिक निर्णय की जिसके किसी भी हिम्मत नहीं थी केवल आदर्निय प्रधान मंत्री नरेंद बोदी जी और ग्राम मंत्री अमिच शाजी के दौरा संबव हो पाई मेरे भाई और बहनों जो शामा प्रसाद मुकरजी जी का सपना था कि एक देश में दो विधान दो प्रधान और दो निशान नहीं हो सकते तीन सो सत्तर धारा पूर्ण तरीके से रद करके कश्मीर को भारत का भिन्ना गमगाने का कारिया अमिच शाजी ने किया है और पिछले पाथ सालों में जो भय का वातवरण आतंक का वातवरण जम्मुक कश्मीर में होता था प्रधान मंत्री जी के नेतित में और अमिच शाजी के नेतित में जो लोगों की हिम्मत होती थी भारत में आतंक वादियों को भेजने के लिए आज वो लोग आटा के लिए तरस रहे हैं जहाए एक तरफ तीन सो सक्तर रद किया वहीं ट्रिपल तलाक जैसे कानून को रद किया जम्मो और कश्मीर में एक पूर्ण अमज्जान्ती का वातावरन तेनाद किया और हमारी साकारिता के शेत्र में भारत को विश्व पर नंबर एक पर लाने का कारिया हमारे अमिज्जा जी ने किया है अमिज्जा साथ यह भूमी सिंद्या परिवार के लिए बहुत भावनात्मक भूमी है जब मेरी आजी अम्मा पूर राजमाता साव ने राजपत को छोड़ के लोगपत का रास्ता चुना था पहली बार जनसेवा में उत्री थी 1952 में तब इशी शेत्र के भूमी ने और इन सब परिजनों ने उन्हें आशिर्वात प्रदान किया था और जब सन 1971 में मेरे पूज्य पिताजी ने जनसेवा का पत अपनाया और अपना पहला चुनाव जनसंग के टिकेट पे लड़ा तब भी इसी पवित्र भूमी ने उन्हें पूर शिर्वात प्रदान किया और आज मैं आपके समक्ष खड़ा हूँ आपके आशिर्वात के लिए आपके बर्दस के लिए ताकि ये शेत्र की विकास की गती प्रदान मंत्री नरेंद मोदी जी के नित्त में और अमिच्षा जी के नित्त में एक नई तीवर गती हम अपने शेत्र को दे पाएं मेरे भाई और बहनों ये पिप्राई शेत्र ये मुंगावली शेत्र विकास और प्रगती के सफर पर पिछले 22 वर्षों से अगसर है जब पहली बार में आया अमिच्षा साव यहां सड़के नहीं होती थी गाओं के भाषा में हम कहते हैं के केवल पकडंडी होती थी पकडंडी की आज मुंगावली से अशोग नगर से चंदेरी से गुना से बमोरी से कोला रस से पिछोर से शिप्पुरी से सारी की सारी मकमल की सड़के बन गई हैं मेरे भाई और भेनों मुंगावली से पिप्राई पिप्राई से अशोग नगर और आने वाले समय में मुक्यमंत्री जी के आशिरवात से हमारी कुरवाई से मुंगावली और मुंगावली से चंदेरी के लिए नया हाइवे भी स्विक्रत हो गया है धाई सो करोड उपय का मेरे भाई और भेनों और यहीं पिप्राई में जो एक तैसील के लिए मांग रखी गई थी आज तैसील स्विक्रत हो चुकी है पिप्राई में तीस बिस्तर का अस्पताल स्विक्रत हो चुका है और मेरा ये शेत्र जो शिक्षा के लिए भूका था कोई कलपना नहीं करता था कि मुंगावली में केंद्र विद्याले खुलेगा मुंगावली में हमने केंद्र विद्याले खुला कर शिक्षा के रास्ते खोल दिये अशोक नगर में केंद्र विद्याले चंदेरी में केंद्र विद्याले और ये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ चुनाव आचार साइंता लगने के पहले जो चार ट्रेनों की स्टॉपेज हमने मुंगाउली में दी तिरुचापली से भगत की कोठी उदैपूर से शालिमार एक्सप्रेस दुरगजमेर एक्सप्रेस सूरत से मुजफर एक्सप्रेस आज मुंगाउली से भी देश के कोने कोने में मेरी जंता पहुँच सकती है मेरे भाई और बहनों आज ये ऐलान करना होगा इस मंच से कि प्रदान मंत्री नरेंद बोदी जी के नेतित में जो विक्सित भारत का सपना है प्रदान मंत्री जी साकार करने के लिए संकलित है जिस देश में 80 करोड लोगों को राशन दिया जा रहा है जिस देश में हर व्यक्ति के सिर पर घर देने का संकल्प जहां 65 वर्षों में केवल 3 करोड घर बने थे पिछले 10 साल में 4 करोड घर पूरे देश में बना दिये जहां एक एक देश के वासी के लिए आयुश मानकार दिलवा दिया 5 लाग का स्वास का सुविदा हर देश के वासी के लिए ये मोदी की गैरंटी है मेरे भाई और भेनों और मोदी की गैरंटी मतलब गैरंटी पूरी करने की गैरंटी है मेरे भाई और भेनों और इसलिए कहा जाता है यूई नहीं चुनते हैं मोदी जी को वो सपने नहीं हकीकत बुनते हैं हकीकत बुनते हैं मेरे भाई और भेनो जहां आयूशमान कार्ट दे दिया वही मैलाओं के लिए उज्वला योजना एक एक घर में चूला और गैस का सिलिंडर और आने वाले पाँच सालों में जहां गैस का सिलिंडर है वहां पाइप से गैस आपके घर में पहुचाया जाए है देश को वहीं दूसरे तरफ यह जो घमंडिया गडबंदन खड़ा है यह गडबंदन नहीं है यह ठग बंदन है ठग बंदन 18 माईने हमने मध्यप्रदेश में देखा कैसे एक एक गरीब का पैसा लोटा और आज जब हमारी डबल एंजन की सरकार आ गई तो एक एक किसा को छेह आजार उपईया मोदी जी से औरथट्रे रृपईया मोहन यादर जी से मिल रहा हैं मेरे भाई और भेनों तालियों så국 घरगाइं अंधन्यवाय अर्पित करेको है और आज मेरे बाई और भेनोख यह ठग बंदन परिवार देखता है प्रगति नहीं यह ठग अपना फाइदा देखता है आपका विकास नहीं तो आज इस मंच से मैं आपको अववान करना चाहता हूं कि आज इस मंच से हम संकल्प ले एक संकल्प ले कमल के निशान का बटन दबा कर मोदी जी के हाथों को हमें मजबूत करना होगा और उस संकल्प के साथ मात्र भूमी को प्रणाम करता हूं सशक्ति करण को सलाम करता हूं और विकास की पैचान लाने का संकल्प लेता हूं मेरे भाई और भेनों अमिच शाजी के सामने हाथ उठाकर संकल्प लो मुट्टी बान कर और कमल का फूल ऐसे बना कर सब सारे के सारे कमल का भूल बनाए कमल का भूल बनाए मोदी जी और अमिच शाजी का साथ आपका विश्वास हमारा प्रयास और हम करेंगे गुना शिप्पुरी मुंगावली और पिप्रई का कई गुना विकास धन्यवाद जय हिन जय भारत श्री नरेंद्र मोदी जिन्दाबाद भाजपा जिन्दाबाद